को दोष लगावे। सूरदास विधना के अक्षर तिल भर मिटन न पावे, ऊधो जब टेढ़े दिन आवे। भरद्वाज सुन जाहि जब होत विधाता बाम, धूरि मेरु सम जनक जम ताहि ब्याल सम दाम। तुलसी दुर्दिन पाई के सभी होते हैं बाम, छाह जान जह बैठिए तहां होते घाम। बाम प्रतिकूल दिन आते हैं तो अनुकूल परिस्थितियां भी प्रतिकूलता में परिणत हो जाती हैं। महाराणा प्रताप सिंह की वनवास वाली अवधि में घास की रोटी बनाई गई थी और वो भी सुना है कि ऊद बिलाओ झपट्टा मार के ले गया, बेटी चीखती रह गई। तो बहुत दिनों कहूँ कि बहुत महीनों कहूँ कि बहुत वर्षों के बाद आज सोने की मोहरें दान में मिली। परिवार को बड़ी आशा हुई, अब हमारी गरीबी दूर हो जाएगी, इससे बहुत सामग्री खाने पीने की और भी आवश्यकता की हम लोग खरीद के ला सकते हैं। लेकिन अब तो कल, आज तो रात में मिली है, आज तो शाम को मिली है, दिन छिपते छिपते खूंटी पर टांग दी गई, अब सवेरे भुनाई जाएगी, आटा दाल चावल जो कुछ लाना होगा लाया जाएगा। तब तक ले गयो खींच चूहा बिल में। अब क्या करता, उन मोहरों की पोटली को चूहा भुना तो सकता नहीं था, बाजार जाकर कोई सौदा खरीद तो नहीं सकता था। लेकिन ये एक दो प्राणी ऐसे हैं जो बेमतलब लोगों का नुकसान कर बैठते हैं। खल बिनु स्वार्थ पर अपकारी,
खल बिनु स्वारथ पर अपकारी।
अहि मूसक इव सुनो उरगारी।
अहि मूसक इव सुनो उरगारी।
आप नया कपड़ा सिलवा करके लाए रखे, और सवेरा होते होते देखते हैं कि कुतर कुतर करके चूहा ने उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए। उसके तो किसी काम में वो कुतरन कतरन आएगी नहीं, और आपका सैकड़ों और हजारों रुपयों का नुकसान हो गया बेमतलब। पता नहीं क्यों ब्रह्मा जी ने इनको बनाया है, ये क्या करते हैं। सर्प की उपयोगिता तो अब बताई गई, चूहे की क्या उपयोगिता है भगवान जाने। खल बिन स्वार्थ पर अपकारी, अहि मूसक सुन उर्गारी। चूहा खींच के ले गया बिल में, ले गयो खींच चूहा बिल में, जब भई रात अंधियारी। श्री सूरदास जग।
प्रगटे जिन पर रीझे कृष्ण मुरारी। ले गयो खेच चूहा बिल में जब भई रात अंधियारी। श्री सूरदास जग प्रगटे जिन पर रीझे कृष्ण मुरारी।
आप लोग ईमानदारी से बताइए, इसमें इस बेचारे सूरदास जी का इतना भी दोष है क्या? इतनी भी गलती है क्या इस बालक की तरफ से? वाह रे परिवार और वाह रे परिवार की समझ। यह भी दोष मढ़ो बालक पे, हंसी बोलो शिशु तब ही।
यही दोष मरो बालक पे, हंसी बोलो शिशु तब ही।
दूंगो मुहर बताए, किंतु प्रण करो एक मिल सब ही।
दूंगो मुहर बताए, किंतु प्रण करो एक मिल सब ही।
सूरदास का इसमें इतना भी दोष नहीं था, नहीं इतना हाथ था, लेकिन परिवार ने इस घटना का भी कारण सूरदास को ही बताया। हम काम में ले सकते थे, लेकिन अगर ये नहीं हमारे घर में पैदा हुआ होता, पता नहीं कैसे नक्षत्र में पैदा हुआ है कि इसी के चलते ये सारे उपद्रव खड़े हो रहे हैं। सूरदास जी इस बार मन में दुखी नहीं हुए, हंस गए और सोचा कि मेरे लिए एक अनुपम अवसर है, इस समय घर से निकलने का एक बढ़िया मौका है। सूरदास ने कहा कि अच्छा, इसमें भी मेरा ही दोष आप लोग मान रहे हैं, ठीक है, मैं मुहर बता दूंगा, मुहरें आपको मिल जाएंगी ज्यों की त्यों।
बोले बता दे बेटा। लोगों ने समझा कि इसी ने कहीं छिपा के रख दिया होगा, तभी तो दावा कर रहा है, बता दूंगा, बता दे बेटा। बोले ऐसे नहीं बताऊंगा। कैसे बताओगे? बोले सब लोग मिल करके हाथ में तुलसी गंगाजल लेकर के शपथ खा करके और हमको वचन दो कि मुहर मिल जाने के बाद सूरदास घर से निकल जाएगा और इसको रोकने का हम लोग हठ नहीं करेंगे। मुहर बता दूंगा, आपके हाथ में मुहर आ जाएगी, उसके बाद मैं घर में नहीं रहूंगा, निकल जाऊंगा, फिर घर में रहो ऐसी बात आप लोग मत कहना, वचन दो। यह भी दोष मढ़ो बालक पे, हंसी बोलो शिशु तब ही, दूंगो मुहर बताए, किंतु प्रण करो एक मिल सब ही। क्या प्रण कराना चाहते हो बोलो। जाऊं निकल, यही प्रण करो कि मैं घर से निकल जाऊंगा बताने के बाद। जाऊं निकल गए ते नाथो थोड़ी सबन ते अभी। अब लोग असमंजस में पड़े, प्रतिज्ञा नहीं करते हैं तो मिली मिलाई मोहरें गई, मरो भूखे, और बता दें तो इससे हाथ धोएंगे, ये कहता है कि घर से निकल जाऊंगा। अब क्या करना चाहिए? भोजपुरी भाषा में एक कहावत है कि पुतवो मीठ अब भतरो मीठ, क्रिया के कर खाऊं रे। पुत्र भी प्यारा, पति भी प्यारा, शपथ कौन की लीजिए। बच्चे को भी त्यागते नहीं बनता है, और अगर इसको निकल जाने का वचन नहीं दें तो मुहरों से हाथ धोते हैं। गरीबी इतनी हद पर पहुंची थी कि अंत में निर्णय लिया कि ठीक है निकल जाना, लेकिन बता दे। इनने सोचा कि बदमाशी कर रहा है, अपने घर से निकलने का ये हथकंडा अपनाया है, घर से निकल जाने का यह एक तरीका इसने अपनाया है, इसी ने कहीं छिपा के धर दिया है। कहा कि अच्छा बेटा, हम लोग वादा करते हैं, शपथ लेते हैं कि मुहर मिल जाने के बाद तुमको घर में रहो ऐसी बात हम अपने मुख से आग्रह नहीं करेंगे, निकल जाना, जहां तेरी राजी हो चला जाना।
जाऊं निकर गे ते ना तो तोड़ सबन ते अभी, सब मिल मतो विचार कुटुंब ने हामी भर लई तभी। शपथ पूर्वक वचन दे दिया, हम हट नहीं करेंगे तुमको रुकने का। बस श्री सूरदास जी ने बता दिया, सूचना गई। सूरदास जी ने सूचित कर दिया, बता दिया। सूचना गई चूहे के बिल की, लीनी मुहर निकारी। श्री
श्री सूरदास जग प्रगटे जिन पर रीझे कृष्ण मुरारी।
जय कृष्ण मुरारी।
सूचना दई चूहे के बिल की लीनी मुहर निकारी। श्री सूरदास जग प्रगटे जिन पर रीझे कृष्ण मुरारी।
शाश्वत सखा श्याम सुंदर के उद्धव नर अवतारी। श्री सूरदास जग प्रगटे जिन पर रीझे कृष्ण मुरारी।
शाश्वत सखा श्याम सुंदर के उद्धव नर अवतारी। श्री सूरदास जग प्रगटे जिन पर रीझे कृष्ण मुरारी।
श्री सूरदास ने कहा, आप लोगों ने दीवार की खूंटी पर टांग रखी थी मोहरें? हाँ। उस खूंटी से एक हाथ ऊपर चूहा का बिल है? हाँ है। बोले उसी में चूहा आज रात में आप लोगों की मोहरों की पोटली को घसीट करके भीतर ले गया है। इन लोगों ने सोचा कि शायद इसी ने लकड़ी से उसमें ठूस दिया होगा अपने निकलने का ढंग बनाने के लिए। लेकिन सूरदास जी ने कहा कि बिल के दरवाजे पर नहीं है वो, बिल बड़ी लंबी है, भीतर भीतर दीवार को खोदता खोदता चूहा दूसरी दीवार की ओर ले गया है, भीतर भीतर। बाहर से तो बिल नहीं दिखाई पड़ती, बाहर से एक है बिल, छेद उसका खूंटी से एक हाथ ऊपर, लेकिन भीतर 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 ले जाकर के वो पश्चिम वाली दीवार से भी आगे दक्षिण वाली दीवार में और छप्पर से इतना नीचे और धरती से इतना ऊपर और उस कोने से इतनी हाथ की दूरी पर वो रखा हुआ है। अब तो विश्वास हो जाना चाहिए कि वहां तक कोई लकड़ी से और लोहा से और तार से उस पोटली को कपड़ा समेत मुहर समेत नहीं पहुंचा सकता है आदमी, चूहा ही ले गया है। आप लोग विश्वास करें। लोगों ने अविश्वास पूर्वक, ऐसा कैसे हो जाएगा, हम आंख वाले हम लोग नहीं देख पा रहे हैं और ये बिना आंख वाला ऐसी जगह बता रहा है। फिर भी खोज करके देखें, हंसुआ खुरपा खो जाता है तो लोग घड़े में हाथ डाल डाल कर खोजते हैं। तो एक बार देखो कोशिश करके, जितनी दूरी पर बताया था उस बिल से उतनी दूरी पर दीवार खोदी गई और वहां पर कुतरा हुआ कपड़ा और गिरी हुई वे सारी की सारी मोहरें मिल गईं। सूचना दई चूहे के बिल की, लीनी मुहर निकारी।
श्री सूरदास जग प्रगटे जिन पर रीझे कृष्ण मुरारी। सूचना दई चूहे के बिल की मुहर निकारी। श्री सूरदास जग प्रगटे जिन पर रीझे कृष्ण मुरारी।
अब समझो परिवार, अब सूरदास की महिमा, इसकी महत्ता, इसकी इस विशेषता का परिवार जब पता को चला, परिवार को, ये तो बड़ा गुणी है भाई, ये तो बड़ा अनुभवी है, बाहर की आंखें भले नहीं हैं, भीतर की आंखें इसकी खुली हुई, नहीं तो खूंटी पर पोटली टंगी थी, उससे एक हाथ ऊपर चूहे का बिल है और पश्चिम की दीवार के भीतर भीतर ले जा करके दक्षिण वाली दीवार में उस दीवार के कोने से इतनी दूरी पर, छप्पर से इतना नीचे, धरती से इतना ऊपर, एकदम वो पार्टिकुलर स्पॉट बता दिया इसने, वो खास स्थान बता दिया जहां मोहरें पड़ी हुई हैं और मिल भी गई।
लगता है कि इसके हृदय भीतर की आंखें खुली हुई। <clears throat> अगर ये घर में रहे तो जितने जितने लोगों का जो जो सामान खोया हुआ हो वो सब लोग यहीं आएंगे पूछने के लिए, मेरा गधा खो गया है, मेरी सवारी खो गई है, मेरा अमुक बच्चा खो गया है। लोग आते रहते हैं, तो हमारे यहाँ तो भीड़ लगी रहेगी। इन पूछने वालों की, जिज्ञासुओं की खोया पाया केंद्र बन जाएगा और लोग प्रभावित हो हो करके और हमको दान दक्षिणा भेंट न्योछावर चढ़ाते रहेंगे, हम तो खूब माला माल हो जाएंगे। इसको रोकना चाहिए। लेकिन अब क्या, तीर निकल चुका है कमान से, वापस नहीं आएगा। हम तो वचन हार चुके हैं शपथ पूर्वक कि तुम चले जाना, हम तुमसे घर में रहने को हठ नहीं करेंगे। तब अब क्या किया जाए, कैसे इसको रोका जाए? अरे हमने तो वचन दिया है भाई कि हम हठ नहीं करेंगे। हमारे मोहल्ले वालों ने और गांव वालों ने तो वचन नहीं दिया है ना। पूरे मोहल्ले में और गांव में प्रचार किया लोगों ने, ऐसा निकला है, इसकी हृदय की आंखें ऐसी हैं, हम तो शपथ ले चुके हैं, हम नहीं रोक सकते हैं, आप लोग रोकिए ना, किसी तरह से इसको समझाइए बुझाइए, ये तो बड़े काम का निकला। इस तरह से लोगों ने जतन करना शुरू किया। लेकिन अब समझो परिवार सूर के ही के खुल रहे नैना,
अब समझो परिवार सूर के हिये के खुल गए नैना।
किंतु सूर को रोकन हित अब मुख ते कढ़त न बैना।
किंतु सूर को रोकन हित अब मुख ते करत न बैना।
मोहल्ले और गांव वालों को सिखा पढ़ा के लाए, अपने से तो कहते बनता नहीं है। किंतु कीन्हे तदपि प्रयास बहुत कुछ, फिर भी सूर रुके ना।
कीने बहुत प्रयास बहुत कुछ फिर भी सूर रुके ना।
ब्रजमंडल की ओर चले जाते पावे मन चैना।
ब्रजमंडल की ओर चले जाते पावे मन चैना।
मोहल्ले वालों ने, गांव वालों ने आग्रह किया, सूरदास मत जाओ। कहा कि जाऊंगा। अरे घर परिवार में रहो भाई। कहा कि को काहू को नहीं देखियो ठोंक बजाय। सबको देख लिया, बन जाते लाखों रिश्तेदार जब जर पास होता है, टूट जाता गरीबी में जो रिश्ता खास होता है। अरे छूछा तुम्हें कौन पूछा, अब तक मैं इनके दुख का कारण था, इनकी गरीबी का मूल था, और अब मेरी कुछ विशेषता आप लोगों के सामने आई तो अब मैं आप की रत्न बन गया। वचन दे चुके हो, शपथ खा चुके हो, अब तुम लोगों के तरफ से मुझे रोकने का प्रयास तुम्हारे हक में भी और मेरे हक में भी अनिष्टकारक होगा। नहीं रुकेंगे, जाएंगे। क्यों जाएं, कहाँ जाओगे? बोले जहां मेरा प्रारब्ध ले जाएगा, जहां मेरे प्रभु सर्वेश्वर ले जाएंगे। जहां ले चलोगे प्रभु जी वहीं मैं चलूंगा, जहां नाथ रख दोगे वहीं पे रहूंगा।
जहाँ ले चलोगे प्रभु जी वहीं मैं चलूंगा, जहाँ नाथ रख दोगे वहीं पे रहूंगा।
ये जीवन निछावर चरण में तुम्हारे,
ये जीवन निछावर चरण में तुम्हारे,
ये जीवन समर्पित चरण,
चरण में तुम्हारे, जीवन समर्पित चरण में तुम्हारे,
तुम ही मेरे सर्वस्व प्रभु प्राण प्यारे।
तुम ही मेरे सर्वस्व प्रभु प्राण प्यारे।
तुम्हें छोड़कर और किसको गहूंगा, जहां नाथ रख दोगे वहीं पे रहूंगा।
तुम्हें छोड़ कर और किसको कहूँगा, जहाँ नाथ रख दोगे वहीं पे रहूँगा।
जहां ले चलोगे प्यारे वहीं मैं चलूंगा, जहां नाथ रख दोगे वहीं पे रहूं।
जहाँ ले चलोगे प्यारे वहीं मैं चलूंगा, जहाँ नाथ रख दोगे वहीं पे रहूंगा।
न कोई शिकायत नहीं कोई अर्जी,
न कोई शिकायत नहीं कोई अर्जी,
न कोई उलहना नहीं कोई अर्जी।
न कोई उलहना नहीं कोई अर्जी।
करा लो और कर लो प्यारे जैसी तेरी मर्जी।
करा लो और कर लो प्यारे जैसी तेरी मर्जी।
कुछ कहना भी होगा, कुछ कहना भी होगा तो तुम्ही से कहूँगा, जहाँ नाथ रख दोगे वहीं पर रहूँगा।
कुछ कहना भी होगा तो तुम्ही से कहूँगा, जहाँ नाथ रख दोगे वहीं मैं रहूँगा।
आजकल शपथ चना चबेना की तरह, भोजन जलपान की तरह लोगों को विश्वास दिलाने के लिए या विश्वासघात करने के लिए शपथें खाई जाती हैं और शपथ खाने के बाद ऐसे निकलते हैं लोग जो जिनके लिए शपथ खाई गई थी उन्हीं को खा जाएंगे।
पहले शपथ का बड़ा महत्व था, जिसकी शपथ ली जाती थी और कोई वादा किया जाता था उसको निभाया जाता था, नहीं तो जिस प्रिय की शपथ खाई जाती थी उसका अनिष्ट हुआ करता था। अनिष्ट तो अब भी होना जारी है, लेकिन सूझ कहाँ रहा है। कहीं पे भूकंप होए और कहीं पे महामारी, अग्निकांड हो और कहीं पे बढ़ियारी, सब परिणाम आ रहे हैं सामने। अभी सुना है एक क्षेत्र में एक एक पाव के आधा आधा किलो के ओले पड़े हैं। अभी करीब 10 दिन पहले की बात है। और उस ओले के प्रहार से सुना कितने लोग ठौर मर गए। और सुना है कि किसी के मोटरसाइकिल की पेट्रोल वाली टंकी पर ओला गिरा तो टंकी पिचक गई और सड़क पर एक एक बित्ता बर्फ बिछ गई। अब लोगों ने कहा कि घेराव करो, पथराव करो। किसके खिलाफ? किसके खिलाफ घेराव करोगे? किसके खिलाफ पथराव करोगे? रास्ता जाम करो। अरे किसके खिलाफ भाई? कौन सुनवाई करेगा? किसने ओला फेंका है तेरे ऊपर? काहू न को दुख सुख कर दाता,
काहू न को दुख सुख कर दाता,
निज कृत कर्म भोग सब भ्राता।
निज कृत कर्म भोग सब भ्राता।
जितने पाप हो रहे हैं खुल के, उसका परिणाम तो होगा ही। अब पाप हम ही तो कर रहे हैं, हम अपने को पाप से रोकें, ये नहीं तो जाने किसके खिलाफ। इस प्रकार से शपथ ले ले करके और वादा पूरा नहीं करेंगे तो अनिष्टकारक घटनाएं तो घटेंगी। उन दिनों में लोग शपथ को महत्व देते थे।
श्री सुमंत्र जी आज पढ़ रहे थे श्री आचार्य चरण के, श्री कृपा शंकर आचार्य जी के कथा का एक अंश। सुमंत्र जी लौट करके आ गए। कहां से? श्रृंगबेरपुर से। राघव नौका पर बैठ करके लक्ष्मण और जानकी समेत उस पार चले गए और रघुकुल तिलक चले यही भांति, और मैं देखूं ठाड़ कुलिस धर छाती।